नमस्कार। Jharkhand में 26000 पारा शिक्षकों की बहाली होने वाली है, जिसमें Jharkhand के वैसे छात्र जो अपने गांव में ही रहकर बच्चों को शिक्षा देना चाहते हैं, इनके लिए एक सुनहरा मौका मिल रहा है। बता दें, यह बहाली पूरी तरह से पंचायत या विद्यालय प्रबंधन समिति नियुक्ति करेगी, जो कि उस स्कूल या पंचायत स्तर पर जितनी सीटें होगी उसी के आधार पर शिक्षक नियुक्त होंगे। बता दें कि इस शिक्षक भर्ती में जे टेट पास अभ्यर्थी को पहले प्राथमिकता मिलेगी। पारा शिक्षकों को मानदेय के रूप में बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये दिया जाएगा, जो कि सहायक आचार्यों की अस्थायी नियुक्ति होने के बाद इन पारा शिक्षकों की सेवा समाप्त कर दी जाएगी। जी हाँ, आपको बता दें जो कि पचास हज़ार शिक्षक भर्ती निकला था और नियोजन नीति के कारण रद्द हुआ, उसी को देखते हुए अस्थायी रूप से पारा शिक्षकों की भर्ती निकाली जा रही है। तो आइए पूरी तरह से विस्तार पूर्वक जानते हैं। तो इससे पहले यदि आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन को ऑन कर दे, जिससे कि आपको प्रतिदिन का ताज़ा खबर मिल सके। यहाँ पे देख सकते हैं, Jharkhand के प्रारंभिक स्कूलों में फिर से पारा शिक्षकों, सहायक अध्यापकों की नियुक्ति होगी। पहले चरण में पच्चीस हज़ार नौ सौ छियानवे पदों पर नियुक्ति की जा सकेगी। जी हाँ, आपको बता दें पच्चीस हज़ार नौ सौ छियानवे पदों पर भर्ती होनी है। नियुक्ति विद्यालय प्रबंधन समिति या पंचायत करेगी और इसके आरक्षण रोस्टर का पालन किया जा सकेगा। सहायक आचार्यों की अस्थायी नियुक्ति होने के बाद इन पारा शिक्षकों की सेवा समाप्त कर दी जाएगी। जैसे कि आपको बता दिया गया है, पचास हज़ार शिक्षकों की भर्ती हो जाने के बाद इन्हें हटा दिया जाएगा। आगे यहाँ पे आप देख सकते हैं, शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो इसकी तैयारी करने की बात कही है। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने कहा है कि पारा शिक्षकों की नियुक्ति दिल्ली व गोवा की तर्ज पर होगी। जो भी दिल्ली और गोवा की नीति है उन्हीं के आधार पर होगा। इसमें प्रशिक्षित और टेट पास अभ्यर्थियों को मौका दिया जाएगा। जो भी टेट पास अभ्यर्थी हैं उन्हें मौका मिलेगा। उन्हें वर्तमान में कार्यरत सहायक अध्यापकों, पारा शिक्षकों के समान बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये का वेतन दिया जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं वेतन के रूप में बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये मिलेंगे। इसको लेकर वे सोमवार को स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग के अधिकारियों के साथ बैठक भी करेंगे। तो आज शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो बैठक करेंगे। इसमें नियुक्ति प्रक्रिया जल्द से जल्द कैसे हो, इस प्रस्ताव को तैयार किया जाएगा ताकि स्कूली बच्चों का पठन पाठन शिक्षकों के अभाव में प्रभावित नहीं हो। तो बच्चों के भविष्य को देखते हुए में यह निर्णय जल्द लिया जा रहा है। आगे आप यहाँ पे देख सकते हैं, शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने कहा है कि Jharkhand नियुक्ति नियमावली रद्द हो गई है, अब हम इसके खिलाफ डबल बेंच में जाएं या फिर सुप्रीम कोर्ट में न्याय की गुहार लगाएं। शिक्षक नियुक्ति में देर होगी, किसी भी तरह से शिक्षक नियुक्ति में देर हो और ऐसे में स्कूलों को बिना शिक्षकों के रखना छात्रों के हित में नहीं है। इससे हमारे नौनिहालों के भविष्य में खतरा है। इसलिए शिक्षक नियुक्ति की अड़चनों को देखते हुए अधिकारियों के साथ बातचीत कर पारा शिक्षक नियुक्ति का रास्ता निकाला जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं, पारा शिक्षकों को किस प्रकार से नियुक्त किया जाएगा, यहाँ पे भी देख सकते हैं। शिक्षा मंत्री ने कहा है कि पारा शिक्षकों की नियुक्ति 2012 के बाद बंद है। तो जो भी पारा शिक्षक नियुक्त हुए हैं 2012 से पहले ही हुए हैं। पहले की नियुक्ति में आरक्षण रोस्टर का पालन नहीं किया गया था, अब की नियुक्ति में आरक्षण रोस्टर का पालन किया जाएगा। पंचायत या विद्यालय प्रबंधन समिति नियुक्त करेगी। स्कूल या पंचायत स्तर पर जितनी सीटें होगी उसी के आधार पर नियुक्ति होगी। जी हाँ, जिस क्षेत्र से आप आते हैं उस स्कूल में जितना शिक्षकों की कमी होगी उसी के आधार पर शिक्षक नियुक्त होंगे। तो आप इसमें भाग ले सकते हैं। आगे यहाँ पे आप देख सकते हैं, जब स्कूलों में शिक्षक ही नहीं होंगे तो वहाँ के छात्र कैसे पढ़ेंगे। शिक्षा मंत्री का कहना है शिक्षक अनिवार्य है। शिक्षक नियुक्ति नियमावली कोर्ट से रद्द हो गई है। डबल बेंच में जाए या सुप्रीम कोर्ट में नियुक्ति में देरी होगी, इसलिए पारा शिक्षकों की बहाली होगी। यहाँ आप देख सकते हैं जगरनाथ महतो जी का बयान है। तो ऐसे में आप इसमें भाग ले सकते हैं। और आपको बता दें, ये एक अस्थायी बहाली है। आपको पचास हज़ार शिक्षक बहाली होने के बाद हटा दिया जाएगा। फिलहाल आपको वेतन के रूप में बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये मिलेंगे। तो जितने दिन भी आप कार्य करेंगे उतने दिन आपको बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये मिलेंगे। तो आशा करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबा दीजिए, जिससे कि आपको प्रतिदिन का न्यूज़ मिल सके। साथ ही साथ अपने साथियों के साथ शेयर करना ना भूलें, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जानकारी मिल सके। धन्यवाद।